देखो, जो हम कर्माबाई जी का चरित्र सुनते हैं, गाते हैं, उसमें विधि की पूर्णता के नियम संयम की बात थोड़ी है, उसमें भाव की पूर्णता की बात है। ये भगवान के द्वारा ही नाम रचा हुआ है उनके लिए। जल्दी कर मां, विलंब हो जाएगा, जल्दी कर मां, तो उनका नाम है कर्मा, कर्माबाई। प्रभु स्वयं उन्होंने विचार किया कि रात्रि में प्रभु का भोग नहीं लगता, दिन में सब लगाते हैं, तो तीन बजे प्रभु को तो भूख लगती होगी। तीन बजे जल्दी से उठी, बस पहला काम रसोई चढ़ा दिया, सुंदर खिचड़ी बनाई। प्रभु दौड़ के आते, गोद में बैठ करके पाते, प्रभु पा के गए, बस फिर इसके बाद शौच स्नान क्रिया। क्या विधि है इसमें? एक विधि को जानने वाले महात्मा ने देखा कि सूर्योदय के बाद वो स्नान कर रही है, पर भगत तो है ये प्रसिद्धि थी उनकी। उनका तुम कैसी भगत हो, सूर्य उदय हो रहे हैं फिर आप स्नान, थोड़ा ब्रह्म मुहूर्त में उठना चाहिए। देखो, यदि जीवन को सार्थक करना है तो जिसके शैया में लेटे हुए सूर्य भगवान का उदय हो जाता है, उसकी आयु, बुद्धि, श्री, तेज, बहुत सी बातें नष्ट हो जाती हैं। अगर आपको जीवन में चाहे लौकिक उन्नति प्राप्त करनी हो या पारलौकिक, प्रातःकालीन कम से कम सूर्य उदय होने के दो घड़ी पहले, चौबीस दूनी अड़तालीस मिनट, अभी सूर्य उदय होने में अड़तालीस मिनट हैं, आपने सैया छोड़ दिया, इसके आगे नहीं। सूर्य उदय होने के अड़तालीस मिनट पहले आप सैया से हट जाएं। अगर आप रात्रि में जगे हैं तो सूर्य उदय होने के अड़तालीस मिनट बाद फिर आप सो जाएं। लेकिन वो जो बीच का समय, प्रातःकालीन संध्या भुवन भास्कर भगवान पधार रहे हैं और आप सो रहे हो, तो आपकी आयु, आपका वैभव, आपकी बुद्धि, ये सब नष्ट होने लगती है, पता नहीं चलता लोगों। देखो कहां तेजवान चेहरे दिखाई दे रहे हैं, खूब तो सब खा पी रहे हो, खाने पीने क्या तेज एक अलग होता है, भागवतिक तेज अलग होता है। ब्रह्म मुहूर्त में उठे, प्रभु का स्मरण किया, जो दो चार नाम ही सही, अपने बड़े बुजुर्गों को, गुरुजनों को भावना से प्रणाम किया। और पहली बात, शरीर स्वस्थ रखने के लिए गर्म जल किया हल्का, आधा लीटर से एक लीटर तक जल पिया, भगवत भाव अर्पित करके वज्रासन में बैठकर। आप लोग दिनचर्या को नहीं करते हैं तो आप ब्रह्मचर्य को पचा नहीं सकते। ध्यान रखना, ब्रह्मचर्य कोई छोटी मोटी शक्ति नहीं है, उसको पचाने के लिए आपकी दिनचर्या दिव्य होनी चाहिए। फिर इसके बाद आप पांच मिनट दस मिनट टहलिए, फिर शौच जाइए। फिर जो शौचाचार की पवित्रता बताई गई उसके अनुसार आप स्नान आदि करके पवित्र वस्त्र धारण करके, जैसे कोई महान व्यक्ति आ रहा है तो हम उसके आदर के लिए खड़े हो जाते हैं, ऐसे भुवन भास्कर पधार रहे हैं, हाथ जोड़कर प्रणाम किया, अर्घदान किया, गुरुमंत्र जपा आदि आदि। अब पड़े हो आप कि हम तो दो तीन बजे तक जगे हैं, ऐसा अगर आप भजन में जगे हैं तो भी सूर्योदय के समय आप उठ जाइए। आपके गुरु आवे तो क्या आप सोते रहेंगे क्या? तो ये जगत गुरु हैं भुवन भास्कर, परम ज्ञान स्वरूप हैं, गायत्री छंद रूपी घोड़े हैं इनके रथ के, स्वयं भगवान अरुण देव सारथी हैं। और भगवान पीछे वर्णन किए, मैं ही सूर्य रूप से जगत को प्रकाशित करता हूं और ताप के द्वारा जल को सोख कर मैं ही वर्षा कराता हूं। भगवान का आदर करना। जो सूर्योदय तक सोते हैं उनकी बुद्धि में भागवतिक बातें, अध्यात्म बातें आ जाएं, मेरी समझ में नहीं आता। अगर आप थोड़ा भी शरीर स्वस्थ रखना चाहते हैं तो जैसे नियम से भजन वैसे व्यायाम आवश्यक है। सबसे प्रार्थना है, ये दवाइयों के बल पर जीना बंद करो। शरीर में जितनी आवश्यकता जल की है, अगर उतना नहीं जाएगा तो आपकी एसिड बनेगी, फुंसियां निकलेंगी, कब्ज बनेगा, कई परेशानी। हम साधकों को कहते हैं कभी-कभी, जैसे पूछते हैं कितना जल पिया, वो अभी तो पिया नहीं। अच्छा, ये शरीर है, ये एक गाड़ी है, ये कोई सच्चिदानंद नहीं है। उचित आहार, उचित जल, व्यायाम के लिए पूछो समय नहीं, और अभी दस दिन बीमार पड़ोगे फिर देखो, आप कहते हैं समय नहीं है। हमने अपने बीमार स्थिति की दिनचर्या को बताया, हितधाम की दो बजे उठना, जो आपको बोल रहे हैं ऐसे ही दिनचर्या करते, और पैंतालीस मिनट व्यायाम, इसके बाद तुरंत प्रणाम करके वृंदावन की परिक्रमा, फिर आके श्री जी की मंगला, फिर आके नौ बजे तक गुरुदेव भगवान की सेवा में, फिर वहां से आके श्री जी का श्रृंगार, फिर भिक्षावृत्ति आदि बारह एक दो बजे तक। कोई चाय, कोई पानी, कोई ऐसा कुछ नहीं कि बाल भोग है, कुछ नहीं था ही नहीं। जिंदगी में सौ ग्राम दूध नहीं खरीदा कि भाई हम हमारा दूध बंद, कभी नहीं ऐसा। पर कभी ऐसा महसूस नहीं हुआ कि मैं बहुत कमजोर हूं। ब्रह्मचर्य को पचाने के लिए बहुत शरीर को क्रियाशील होने की आवश्यकता है, या तो प्राणायामों के द्वारा, आसनों के द्वारा। वो अब ना आसन है, ना प्राणायाम है, ना व्यायाम है, और फिर क्या, कैसे भावना आपकी भगवत भावना बनेगी? तो एक प्रमाद स्थिति, एक छिन्न भिन्न खिन्न स्वभाव, नहीं बात बनेगी। अध्यात्म का साधक जो होता है, एक नवीन खिला हुआ कमल जैसा, मुख प्रसन्न तन तेज विराजा, कीने रामचंद्र कर का। कोई असाध्य रोग, कोई बहुत पीड़ा, वो बात अलग है, नहीं तो ऐसा वो जैसे कमल खिला होता है ऐसे खिला रहता है। क्यों? हर समय चिंतन सही, आचरण सही, सब कुछ सही। जो भगवत भावना विहीन जीवन है वो मुर्दा जीवन है। जिन हरि भगत हृदय नहीं आनी, जीवित सब समान ते प्राणी। वो जान नहीं रहे, मुर्दे जैसा जीवन है। क्या जीवन का महत्व? वही गंदे भोगों को भोगना, उसी का चिंतन करना, और भोग भोगने वाले शरीर को स्वस्थ रखने के लिए विषय सामग्री इकट्ठी करना, इसके बाद मर जाना। बोलो इसके अलावा और क्या है? ये बनाया, वो बनाया, वो बनाया, जरा सा हिला, पूरा का प्रांत का प्रांत नष्ट हो गया। क्या है इसमें? शाश्वत क्या है? हमें तसल्ली होती है, हमने एक मकान बना लिया, तसल्ली होती, चार लड़के हो गए और काल का तमाचा लगा, पूरा का पूरा सब। क्या तसल्ली? हृदय को तसल्ली तब दो जब नाम चल रहा है। राधा राधा राधा।